तो भाई सबसे पहले मैं आपसे फूजता हूँ कि आप ड्रीम 11 कितने सालों से खेल लेगों तो इसका जवाब अम मुझे कॉमेंट वॉक्स में जरूर देना क्यों गाइस मैं आपको क्लियर दी बता जेता हूँ मैं जो ड्रीम 11 खेल ला हूँ वह पांच सालों से ड्रीम 11 खे करता हूँ कि वर्ल कप 2020 में और वर्ल कप 2020 का कोशी मैस गया और उसमें मैंने क्या क्या हूँ कि बाई ग्रैन लीक को बीन क्या हूँ यानि जियल को बीन क्या हूँ और देखो ग्रैन लीक को बीन क्या हूँ वह तीन टीप्स के करन मैंने क्या क्या हूँ कि बाई यह तीन टी 11 में आपको कुछ tips नहीं पता हुआ, कुछ tricks नहीं पता हुआ, तो आप कितने सालों से खेलते रहजाओगे Dream 11, but क्याने कि Dream 11 एं वीन करना है, तो आपको क्या करना logic लगाना, देखो आप जितना logic लगाते हो, जितना logic के साथ यदी आप team create करते हो, तो जितना यदि आप tips के साथ team बनाते हो न उतना आपका chances बनेगा कि आप grand league को win करोगे यानि आप zl को win करोगे क्योंकि अभी आपके सामने क्या कि world cup चला और देखो इस वीडियो के देखने के बाद कोई भी format का मैं चाहता लाइक ODI हो गया T20 हो गया T10 हो गया या टेस्ट हो गया मतलब किसी भी format में जो मैं अभी आपको बताऊंगा या तीन टिप्स यदि आप जान लेतो हो न तो भाई मैं आपसे कह सकता हूं कि आप भी grand league को win करोगे यानि आप भी zl को win करोगे देखो grand league को जो win करता है zl का winning का chances होता मैं आपसे कह सकता हूं कि grand league जो win करता है ना only 2-3% लोग grand league को ही win करता लेकिन 2-3% लोग grand league को तो win करता बट उसमें आपका number क्यों नहीं या था आप वहाँ पर से क्यों नहीं grand league को win करते हो आप वहाँ पर से क्यों नहीं zl को win कर पात आप यह तिन टेप्स को किलियर दी जान जाते हो न तो मेरे वाई में आपसे कर सकता हूँ कि ग्रैंड लीक को आप भी ब्रे आसानी तरीका से बिन कर सकते हो सबसे पहले मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूँ कि आपका सवाल होगा कि आप यहां पर से क्या ना कि प्रूफ में मैंने कितना इहाप पर से ग्रैंड लीक को बिन क्या हो यानि ज्यल को बिन क्या हूं फिर आप मरे सामने देख सकते हो अभे आपको प्रूफ दिखा रहा हूं यह जो प्रूफ आप देख ले केक रेंक लाँंगा लांने गे तो ऊसे पहले को बनाइक कर दो और चांटल पर पहले तो इसी प्रकार से ड्रीम लेंस सолж국화를 कब मेने चांटल को जरूर से सब्सक्राइब कर दो थांचे पहले सिंपली आपको सब्सक्राइब कर देना ताकि जब भी में कोई नेक्स टाम वीडियो अफ्लोट करूँगा तो क्या हुआ कि आपका ही फाइदा हुआ वीडियो का नोटिपिकेशन मोबाइल में सबसे पहले आप तक के जाएगा और आप तक के जाएगा तो आपको क्या हुआ लगने यहां को नियुक्तवाइब करता हुआ देखð και मैं आपको बता दता हूँ टेली ग्राम चैनल पर क्या कि 27,000 से अधीग लोगों ने जुआइन करके रखा यानि 27,000 से अधीग लोगों ने जुआइन करके रखा और जो भी लोग याँ पर से जुआइन करके रखा घ़्य वैलकम में दमान मशाओरा है मेरे साथ यदि आप भी चाहते हो भीन करना तो टेली ग्राम चैनल है आप भी टेली ग्राम चैनल पर आजब लिंक बता देता हूँ description box में comment box में pin कर दिया हूँ top पे बड़े आसानी तरीका से आप मेरे telegram channel को join कर सकते हो तो भाई यह सबसे पहले clear दे आप proof देख लो कि कि आपका सवाल हुआ proof दिखाओ और साथ में इससे भी ज़ादा तगरा तगरा proof देखना चाहते हो telegram channel पे डिर साथ प्रूफ देखर की रखाओ भाई आज आज आप telegram channel पे साथ प्रूफ आपको देखने को मिल जागा अब आज आते हैं कि apper से आपको वह तीन tips बताओंगा वह तीन tips यदि आप जान लेते हो यदि आप इससे flow कर देते हो तो guys मैं आप से कह सकता हूँ कि आप grand league को बड़े असानी तरीका से बीन करोगे यानि zeal को आप बड़े असानी तरीका से बीन करोगे tips मैं जो अभी आपको provide कर रहा हूँ देखो सबसे पहला मैं आपको tips बताने वाला हूँ पहला इस tips को clear दे कि आप लोग पूरा धियान पुर्वक सूनना देखना और इससे समझना भी जैसे guys मैं माने की चलो एक team बनाऊँगा एक अभी आपके सामने क्या की team बनाऊँगा देखो tips नमवर मैं जो अभी आपको बता रहा हूँ यह tips समझ लेना कि यह first tips मैं आपको दे रहा हूँ जो मुझे तीन tips के करना ने आपके से grand league में क्या हूँ सेम वही tips आपको बता रहा हूँ इससे flow कर दे तो 95% grand league आपके क्या होगा यह आपके पास होगा अब देखो यह तीन tips में पहला tips अभी मैं आपके साथ share कर रहा हूँ तो guys clear दे कि आप लोग यहाँ पर से वीडियो को पूरा देखना अभी आपको बहुत सारा information मिलने वाला जैसे देखो यह क्या कि मैंने एक circle बनाया हूँ अब यह circle में क्याने कि 11 खिलारी है माने कि चलो 11 खिलारी को अपने team में लेकर के चलना इससे क्या होता है कि मेरा यह जो हो गया है यह एक team बना है भाई यह आपर से यह एक team बना है यह से मैं मान लेता हूँ यह मेरा क्या कि एक team है अब देखो यह जो team देखते हो ना यह सो मैंने आपर से टीम बनाया हूँ, अभी यह सो टीम देख रहे हूँ, यह 11 खिलारी मुझे पिक करना, यानि 11 खिलारी को अपने टीम में लेकर के चलना, वैसे किलियर दी बोला जाए, तो कितना खिलारी मतलब 22 खिलारी मिलता, अब 22 खिलारी में से क्याना कि भाई, 11 खि बनाओगे ग्रैन लेक विश्टीम की ज़रूरत नहीं है विश्टीम बना लो 15 टीम बना लो लेकिन मैं आपसे बोल सकता हूं कि इस वीडियो देखने को बाद चार पांच टीम बनाओगे आप ग्रैन लिक असानी तरीका से बिन करोगे तो किलियर दी मैं आपको बता देता क्या होता ना कि आप जो टीम की डिएर किरती ऑं आपटें बनाते हो pow करसा प्रस टैम बनाते हो मतलब्ही सोच क्या होता अप आप जो यहां पर से सोचते हो를 न न मैं भी जो यहहां पर से मैं सोंच रहा था वाई 16 खिलाड़ी को लेगा तो असे सलो किया है कि 90 पर संटेज वाली यह जो खिलाडी देखते हो ऐसे खिलाडी मानने की चलो एक 11 खिलाडी मैं अभी आपके सामने ले रहा हूं फिर यहां पर से 70 हो गया फिर मानने की चलो यहां पर से 66 हो गया फिर यहां पर से क्या कि मानने थे 95 हो गया 96 हो गया फिर यहां पर से 78 हो गया 77 हो गया मानने थ किरेेट कर दिया हूं अब इसमें क्या होता ना कि Captain से अधिस में इसमें के लिए Captain का Casta स्लेक्शन करना तो भई मैं जो अपने टीम का Captain बनाता था अगओ 25гов क्युमलिक कि चैप्तन बनाया थे मैंने यहां पर से 11 खिलारी को फिक क्या हूं एक जो टीम बनाया हूं इसमें ये पता लगता बाई मैंस जब इस्टार्ट होता जब यहां पर से माने की चलो 10 अवर या 15 अवर हो जाता तो इसमें पता लगता कि भाई दो-तीन खिलारी मिला क्या कि फ्रॉफ चलिका यानि दो-तीन खिलारी नहीं चला है अब भाई दो-तीन खिलारी यदि आपका नहीं चलेगा तो किलियर दी कि आप grand league को नहीं बीन करया है मतलब grand league की winning की chances क्या है न कि काफी ज़्यदा कम हो जाता अब ग्रैनली को बिन करने के लिए क्या करना होगा ग्रैनली को जीतने के लिए क्या करना होगा कैसे खिलाडी को अपने टीम में लेकर चलना गाइस मैं अभी आपको इस वीडियो में से मैं आपको बताने वाला हूँ इससे देखने के बाद कही आप Grand League को काफी क्रीब होंगे, काफी आप असानी तरीका से Grand League को बिन कर जाओगे, किलियर दी कि इस वीडियो को आप लोग पूरा देख लेना आप, तो देखो ऐसे आप जो टीम बनाते हो, मैं आपको सबसे पहले बोल देता हूँ कि ऐसे टीम बनाना, छोड़ दो, जो मैं यहाँ पर से टीम किलियर कर रहा हूँ, तो देख लो यहाँ पर से यह क्या कि एवरेज टीम हो गया, सबसे पहले एवरेज से मालने ते इससे समझना, फिर यहाँ पर से देखा जाए, तो क्या कि एक एवरेज हो गया, फिर यहाँ पर से यह क्या कि एक रिक्सी हो गया, फि से याद तक कि इसी में से क्या की खिलारी को लेता है बड़ गया कि आपर से रिस से खिलारी नहीं इस से grandling win होगा देखो लोग क्या करते हैं कि लोग में आपर से क्या नहीं कि 8 खिलारी तो सभी लोग लेकर के जाते देखो 8 खिलारी सभी लोग लेकर के जाते बट यदि आप यह 3 खिलारी लेकर के चलते हो न तो यही 3 खिलारी आपका क्या होता यही तीन खिलारी आपको क्या होता कि ZL बिन कराता अब यहाँ पुर से समझेकलेर हथारी रिखसी क्लारी जो होना चाहिए उर्खसी क्लारी होना चाहिए कि आपको बताने पाद चाहिए वह आपको leverage क्लारी diversity होना चाहिए देकि लार होना चार जोना चाहिए ऐब्रेज में क्या होता ना कि एब्रेज के अर्डिक में आज बे-क ऊब्रेज को सकता से में कौनसा मैं हो सकता अवरेज में आजा सो 70 परसंटेज 80 परसंटेज सौरी यहां पर से सभ नयाशए हैं 90 percent यह किया कि कि 책 conspiracy हो यहां आपर Base इसटेज यह पर से अब किडीए अभरिकषी खिलारी में क्या था कि 20 परसंटेज वाले जो खिलाड़ी होता वह रिक्सी खिलाड़ी होता फिर माने किसे लोग यहां पर से 40% वाला खिलाड़ी क्या होता कि रिक्सी खिलाड़ी होता या मैं आप से कह सकता हूं कि 30% वाला जो खिलाड़ी होगा वह रिक्सी खिलाड़ी होगा बड़ गाइस देखो यहां पर से क्या याना कि सभी लोग क्या करते कि एवरेस के गैस जाते हैं स्रिप के गैस जाते हैं लेकिन यह बूब जाते रिक्सी टीम नहीं बनाते हैं लेकिन रिक्सी टीम यदि आप यहां पर से क्या ना कि रिक्सी टीम बनाने के लिए आपको ज्यादा कुछ नहीं करना तीन खिलारी लेता हूँ एक जास्परीत भूम्रा को ले लेता हूँ सबसे पहले रिख्षी ख्लाडी के एक बूम्रा का एक विकेट निकाले या फिर आपर से मान कि चलब पीछले कुछ मैस में देखते तो फिर एक विकेट निकाले अब देख यहां पर से selection percentage आ जाएंगे या batting से भी कोई खिलारी हो सकता या मानिक चलो example के लिए मैं अभी आपको बता रहा हूँ रोई सर्मा भी हो सकता विराट कोली भी हो सकता उनका recent पूर्म पीछले 5 मेंस में कुछ खास ने तब क्या होता न उस condition में लोग अपने team से drop करना start कर देते हैं यानि अपने team में नहीं लेते बट आपको क्या करना जहाँ पर से लोग सोचना बंद करते हों वही पर से आपको सोचना start करना है जब आप वहाँ पर से सोचना start करोगे जब आप वहाँ पर से कियाने की वाई टीम बनाना स्टार्ट करोगे तो क्या हुआ कि आप Grand League को बहुत ही कड़ी पहुंच जाओगे आप Grand League को बहुत ही बड़े असानी तरीका से बिन करोगे तब आपको पताया लगेगा कि मैंने जो आपको इन्फर्मेशन दिया हूँ मैंने जो अभी आपको बताया हुआ एक प्रफैक्ट बत बताया हूँ और इससे जानने के बाद 95% क्या हुआ कि Grand League आपके हाथ में होगा अब समझ लेते हैं मैंने अभी आपको टीप्स एक तो यहाँ पर से सेर कर दिया हूँ अब आजाते हैं टीप्स नमर दो के अगेंस हम लोग जान लेते हैं टीप्स क्या है यहाँ पर से से सेकेंड होने वाला है टीप्स से से सेकेंड में मैं आपको बता देता हूँ जिससे तो भाई मैं आपको बता जाता हूँ ज्यादा नहीं आप Grand League का 5 टीम बनाना, 5 टीम से आप Grand League विन करोगे, 20 टीम की कोई जरुवत नहीं पड़ेगा, अब आजा हूँ, टीम आपको क्या बनाना, ऐसे तो टीम बनाना है, अब यहाँ पर से समझते हैं, 3 टीम आपको बनाना है दो टीम कैसा बनाना है, दो टीम किस परकार से क्रियेट करें, मानने के चलो यहाँ पर से यह क्या की, मानने ते यह टीम 1 हो गया, अब इसे मैं मानने ता हूँ, टीम 2 हो गया, दो टीम मुझे कैसा क्रियेट करना है, समझना है यहाँ पर से जो मैं अभी आपको बता रहा माल लेता हूं आज का उम्काबला होना तो इंडिया और साथ में क्या की कि इंडिया वर्सिज माले लेते हैं नीधर länd की इसे इससे एक टीम ठीयेट करना तो कई ना कई देखो गे तो क्या ना कि बाई इंडिया एक इंडिया विए तिम से आजए नीदे का की एक टीम है तो काही ना कई कहा सकतों कि आज का मुकाबला हुने जहाँ हुआ हुआ है यानि एक तरफ इस्तरफ क्या कि weak team है strong versus weak के अभी से मुकाबला होने जड़ा मुझे इसमें क्या करना एक team बनाना मुझे इसमें एक team create करना हुआ कैसे team create करेंगे तो सभी लोग का target यह होता सभी लोग इस परकार से team create करेंगे 8 खिलारी जो अपने team में लेना स्टार्ट करेंगे या साथ खिलारी जो लेंगे मानके चलो साथ से किया कि आठ खिलारी जो स्लैक करेंगे वह इंडिया के गयंसे साथ से आठ खिलारी स्लैक करेंगे अब देखो नीदर लेंड के गयंसे क्या कि चार से तीन ही खिलारी को अपने टीम में लेना स्टार्ट करेंगे बट यहाँ पर से क्या होता ने कि जब आप ऐसे करके टीम बनाते हो ऐसे करके जब आप टीम किरियेट करते हो न तो भाई आपका पता लगता है आपर से कि इसमें जब मैच स्टार्ट होता ना तो भाई आपको ये पता लगता कि साड़ा खिलारी जो वह नीदर लेंड के अगेंस करके चला गया और भाई इंडिया के गोंसे सभी खिलारी क्या कि फ्लॉफ हो गया होता भाई मैच है तो मैच अनी सिताओं का खेले यह तो हम सभी को पता है लेकिन हम सभी को तो पता है लेकिन fantasy Carmen तो भई fantasy में क्या वंता है logic बनता है जितना logic हम लगाएंगे जितना extra man लगाएंगे उतना क्या हुगा कि 서 तो आपको ज्यादा कुछ नहीं करना जिधर दूरिया जा रहा है उधर नहीं मुझे जाना ठिक उसके अपोजिट आपको कर देना उसके आपको उल्टा कर देना आप यह करना जब आप टीम बनाना जब आप टीम किलियर करना तो भाई साथ से आठ खिलारी आपको क्या करना नीदरलेंट के गेंसे लेना या माने के चलो तीन से चार खिलारी क माले तेंफर से साथ अफिरिका के विश भी हो सका आप जो team create करतो आप team comparison कर देना है team आप जब comparison करोगे ने तो इसमें आपको clear दी पता लग जागा कि इंडिया कितना percentage नीदर लेंड के against win करता या नीदर लेंड इंडिया के against कितना percentage मैंज को win करता तो इसके opposite आपको क्या करना team जो clear करना होगा एक team आप बना करके जाना 7 ratio 4 में आपको बना करके जाना ठीक opposite बताया हूँ अब देखो आप क्या करना एक team बनाऊँए ने तो इस team में आपको क्या करना कि ज़से आप खिलारी को ले करके जा सकते हूँ इसमें आप सोचना high risk लेने का कितना मैं आपको बोला हूँ high risk लेने का यानि आप low percentage वाले खिलारी को ले करके चलो सभी low percentage वाले खिलारी को ले करके चलो captain और voice captain आप क्या करना कि low percentage वाले खिलारी को बना करके जाना और मेरे भाई मैं आपको ऐसा बताता हूँ, ऐसा आपके साथ सेजर किया हूँ जो बात जो आपको यूटूपर कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा और इससे आप टीम बनाने वक्त ना, ड्रीम 11 में यदि आप अप्लाई कर देते हो, फैंटेसी में अप्लाई कर देते हो, तो ग्रैंड लिग आपके हाथ में होगा, आप ग्रैंड लिग को बड़े असानी तरीका से बीन कर सकते हो, अब आज आते हैं टीप्स 3 में, देखो ट उससे टीम जिस दिन से यदि आपके रियेट करना स्टार्ट कर दोगे इस टीप्स के बाद, तो ग्रैंड लिग के आप बहुत करीब होगे, आपको ग्रैंड लिग जीतने से कोई नहीं रोक सकता है, तो चाहतो ग्रैंड लिग जीतना, ग्रैंड लिग को विन करना, आप ड तो कि या वीडियो काफी ज़्यादा पसंद आया हुगा तो इस वीडियो के लिए एक लाइक किर देना और वाई चानल पर पहली बार आयो तो चानल को भी सब्सक्राइब इडिकर करना नोटिफिकेशन बैल को एपिन कर देना ताकि जब भी में कोई नेक्स टाइम वीडियो अप्लोट करूँगा तो वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक के जाएगा